Hi guys, this is Abhimanyu Gautam और in this video we are going to learn कि ईमेल फॉरवर्डिंग क्या होती है और हम कैसे उसको यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ईमेल फॉरवर्डिंग एक बहुत अच्छा ऑप्शन है माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज के अंदर और एक ये नीडी रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि ये फीचर की हेल्प से, जैसे आपका कोई एग्जिट एम्प्लॉई है या फिर कोई अपने सर्विस आईडी बनाई हुई है, तो आप उस पे चाहते हो कि जो भी ईमेल आ रही है किसी पर्टिकुलर डीएल के ऊपर या पर्टिकुलर यूज़र को वो फॉरवर्ड हो जाए। तो मतलब उस पे ईमेल आए, एक पॉइंट पे ईमेल आए और उस वहाँ से वो फॉरवर्ड कर दे नेक्स्ट पॉइंट पे। ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं ईमेल फॉरवर्डिंग। तो हमारे यहाँ पास यहाँ पे दो ऑप्शन है ईमेल फॉरवर्डिंग के। ठीक है, तो पहला ऑप्शन हम जा सकते हैं अपने Office 365 एडमिन के अंदर। यहाँ पे हम जाते हैं यूज़र प्रॉपर्टीज़ पे, डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमारी यूज़र प्रॉपर्टी ओपन हो जाएंगी, जहाँ पे हमें उसको जाना है मेल्स के अंदर। ठीक है, तो हम मेल के अंदर जाएंगे और यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलता है ईमेल फॉरवर्डिंग का। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे मैनेज ईमेल फॉरवर्डिंग और देखिए forward all email send to this mail box. ठीक है, यहाँ पे हम एड्रेस आ जाएगा, तो एड्रेस हमें किसका डालना है, अभी वाली आईडी। ठीक है, ये देखो यहाँ पे आपको पूरी आईडी मांग रहा है, लेकिन हम उसको वहाँ से करेंगे एक्सचेंज से, जहाँ पे हम डायरेक्ट उसको आईडी असाइन कर देंगे। और फिर देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है keep a copy of forward email in this mail box. अगर आप अनचेक कर दोगे तो उस मेल बॉक्स में हमारे पास कोई भी कॉपी नहीं बचेगी। तो यस श्योर। अब हम जाते हैं exchange admin center के अंदर, वहाँ से हम यहाँ पे फॉरवर्डिंग हमारी अनेबल करेंगे। तो मैं ये ईपोन गौतम पे जाता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद हम जाएंगे मेल बॉक्स फीचर्स के अंदर, और मेल बॉक्स फीचर्स के अंदर जाने के बाद हमें जाना है मेल फॉलो पे, जो मैंने लास्ट टू लास्ट वीडियो में बताया है। और यहाँ पे क्लिक करेंगे व्यू डिटेल्स पे और यहाँ पे हम करेंगे अनेबल फॉरवर्डिंग और यहाँ से हम करेंगे ब्राउज यूज़र। तो हमारे विद इन ऑर्गेनाइजेशन हमारे यूज़र जो है ब्राउज हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे मेरे डीएल्स भी आ गया है। ठीक है, तो अब मैं इसको कर देता हूँ फॉरवर्ड अभिमन्यु अभी गौतम वाली आईडी पे, राइट। देखिए यहाँ पे मैक्सिमम रेसिपेंट 50 है और यहाँ पे कर देते हैं हम deliver both to both forwarding address. ठीक है, ओके कर देते हैं और इसको हम कर देते हैं सेव।
अब सेव करने के बाद हम करते हैं टेस्टिंग, जो कि हम ईमेल सेंड करेंगे इपवन गौतम वाली मेल आईडी पे। इस ईमेल आईडी पे हम शेयर करेंगे, ठीक है, सेंड करेंगे और ईमेल हमें मिलनी चाहिए कहाँ पे, अभी गौतम वाली आईडी पे। इसको कर लेते हैं कॉपी और यहाँ पे हम जाते हैं जीमेल पे और एक ईमेल कंपोज करते हैं और पेस्ट करते हैं हमारा एड्रेस टेस्ट हाई। तो हमने कर दिया इसको भाई सेंड, और हब हमने सेंड किया है तो हमारे जो अभी गौतम वाली आईडी है वहाँ पे ईमेल आना चाहिए हमें, ठीक है, क्योंकि हमने फॉरवर्डिंग अनेबल की है। तो ये मैंने लॉगिन कर लिया है अभी गौतम की आईडी पे, देखिए टेस्ट अभी, अच्छा ये नहीं है, ईमेल आ जाएगी। Just give me a second guys, मेरा फ़ोन आ गया है। ओके, तो देखिए यहाँ पे ईमेल नहीं आई है, लेकिन एक ईमेल आ गई हमें जंक मेल बॉक्स के अंदर, और यहाँ पे देखिए हाई खाली लिखा हुआ, तो वो इसकी पॉलिसी है as a junk, it's not junk, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इनबॉक्स के अंदर आ गई और ये ईमेल जो है यहाँ पे आपको दिखेगी कि पवन गौतम को सेंड हुई है, जो हमारी वो आईडी है, राइट। तो ये एक डिफरेंस है, मतलब यहाँ पे आपको खाली फॉरवर्डिंग मिल रही है कि उस यूज़र को ईमेल भेजी गई थी और आपको जो है ईमेल आ गई है, राइट। यहाँ से ईमेल सेंड हुई थी टेक्निकल अभिमन्यु से, जो कि हमारी पवन गौतम को भेजी गई थी। लेकिन अगर आपको ईमेल आएगी तो वो आपको ऐसे टैग अभी सॉरी ये ओके चलो कोई बात नहीं। तो अगर आपको ईमेल आती है तो आपका यहाँ पे टू रहेगा और फॉरवर्डिंग वाली ईमेल में क्या रहेगा कि पवन गौतम के ऊपर ईमेल आई हुई है, ये आपको दिखाएगा, ठीक है। तो उसमें आप अपने टाइम के हिसाब से फिल कर सकते हो कि कितना टाइम आपको रखना है, तो वो आपको अभी तक तो मैनुअली ही आपको मेंटेन करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप ईमेल फॉरवर्डिंग आप लगा सकते हो और ये मैंने आपको टेस्टिंग करके भी दिखा दिया, जो कि सक्सेसफुली वर्क कर रहा है और काम कर रहा है आपके लिए। और आप डीएल पे भी लगा सकते हो कि कुछ जैसे कोई मैनेजर था या कोई टीम लीड था या फिर कोई भी मतलब सीनियर बंदा है जिसका ईमेल का एक्सेस कुछ बंदों को जाएगा, या फिर कुछ ऐसी टीम है, सपोर्ट की टीम है जिस पे टिकट जनरेट होगी, तो उस केस में वो ईमेल कहाँ कहाँ फॉरवर्ड होनी चाहिए, कि मतलब जुगाड़ू टाइप सिस्टम है, तो उस तरीके से ईमेल फॉरवर्डिंग हम लगा सकते हैं अपना काम करने के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।